नमस्कार दोस्तों, आज हम इस अध्याय चार का तीसरे एपिसोड में हैं। हम अभी तक सदिशीय बीजगणित को पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। आज हमने जोड़ देख लिया, घटाना देख लिया, वास्तविक संख्याओं से उनका गुणनफल देख लिया। आज हम उसका वियोजन समझेंगे, सदिश राशियों का वियोजन। इस अध्याय में हम बहुत कुछ सदिशीय बीजगणित कर रहे हैं, वेक्टर अलजबरा कर रहे हैं। बहुत सारी किताबों में आप देखेंगे दोस्तों, इस अध्याय का नाम ही वेक्टर अलजबरा है। और वो मोशन इन ए प्लेन या समतल में गति की बात तो कम करते हैं, और मैं भी कम कर रहा हूँ अभी तक, और बीजगणित ज़्यादा सिखाते हैं। तो ये इस सब्जेक्ट, इस विषय की प्रकृति है, नेचर है। हमें टूल्स पहले, हथियार पहले देने हैं आपको कि जिससे कि आप आगे पढ़ सकें, समझ सकें। उसी को काम को मैं कर रहा हूँ। और आज मैं करने वाला हूँ पहले सदिशों का वियोजन। वियोजन मतलब घटक, घटान। मान लीजिए कि एक कोई, ये कोई वस्तु है, अब इस वस्तु पर एक बल मैंने इस दिशा में लगाया, इस दिशा में बल लगाया मान लीजिए, तो अब इसका असर इस दिशा में क्या होगा और इस दिशा में क्या होगा या किसी दूसरी दिशा में क्या होगा। मतलब इस वस्तु पर जो मैंने बल लगाया है उस बल का असर दूसरी दिशाओं में क्या होगा। तो मतलब अब इसमें क्या किया मैंने, मैं क्या करना चाह रहा हूं कि एक वेक्टर राशि है उसका दूसरी राशि, दूसरी दिशाओं में क्या असर होगा, क्या उसका विघटन होगा, क्या उसका घटक होगा। तो इस प्रक्रिया को हम सदिशों का वियोजन कहते हैं। मान लीजिए ये एक वेक्टर है OP, ये एक वेक्टर है OP यहाँ पर, जिसको कि हमने A से इंगित किया है। अब कोई भी नंबर हो, कोई भी संख्या हो, कुछ भी हो, आप उसको दो संख्याओं के टर्म्स में लिख सकते हैं। कोई भी व्यंजक हो, कोई भी व्यंजक हो, कोई सा भी व्यंजक, मान लीजिए ए, ये व्यंजक है ए, इसको मैं हमेशा दो अलग व्यंजकों के रूप में लिख सकता हूं। उनके मान अलग-अलग हो सकते हैं। ये लैम्डा और म्यू दो अलग-अलग संख्याएं हैं, वास्तविक संख्याएं हैं, इनके मान अलग-अलग हो सकते हैं। किसी को भी बदल सकता हूं मैं, कभी भी बदल सकता हूं। अभी आप महसूस करेंगे कैसे बदल सकते हैं। मान लीजिए मैं ए दिशा में और बी दिशा में बदलना चाहता हूं, ये दोनों परपेंडिकुलर है, कोई जरूरी नहीं है, कोई सी भी दिशाएं हो, आपके मन मर्जी दिशाएं हैं, कोई सी भी दिशाएं हैं, आपके मन मर्जी, जो दिशाएं आप चाहें। ये वेक्टर है ए, और इसका जो वियोजन कर रहा हूं मैं इस ए और इस बी की ओर कर रहा हूं। कैसे करूंगा, आइए देखिए। ये ए वेक्टर है, मैंने ए दिशा की ओर एक लाइन खींच दी लंबी, फिर इधर इसी तरह से ये बी दिशा का लिया। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर बी दिशा वाला जो वेक्टर था वो मैंने लिखा, वो मैंने बना दिया पहले यहाँ पर, और उसको इतना लंबा खींचा कि वो जो ये ये वाली लाइन जो थी ए दिशा वाली, उसको इंटरसेक्ट क्रॉस कर गई, क्रॉस कर गई। तो मतलब यहाँ पर एक वेक्टर ये हुआ और एक वेक्टर ये हुआ। अब जैसा कि मैंने पहले कर चुका हूँ ए प्लस बी, अब इस वेक्टर को जोड़ दूं लैम्डा ए वेक्टर और म्यू बी वेक्टर को जोड़ दूं तो मुझे कौन सा वेक्टर मिलेगा? ए वेक्टर मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। थोड़ा सोचिए, lambda A plus mu B, A vector है बी वेक्टर, आप देख रहे हैं इस ए वेक्टर को मैंने लैम्डा ए दिशा में तोड़ दिया और बी दिशा में तोड़ दिया, तो ये A is equal to lambda A plus mu B, जहां पर कि लैम्डा और म्यू दो वास्तविक संख्याएं हैं, इन दोनों संख्याओं में मैंने तोड़ दिया, वियोजित कर दिया। इस तरह से मैं सदिशों का वियोजन हर जगह करूंगा। ये इस इसको जरा थोड़ा सा बीजगणित के हिसाब में देख लीजिए आप, इस तरह से कैसे लिख सकते हैं, A is equal to O P which is nothing but O Q plus Q P. Now where O Q, जहां पर कि ओ क्यू लैम्डा ए है और क्यू पी म्यू बी है। ये तो दो राशियां, दो विभिन्न दिशाएं हो गई, ए और बी। मैंने इन दो दोनों दिशाओं में इसको तोड़ दिया, बड़े आराम से तोड़ दिया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब ये अब कुछ यूनिफॉर्मिटी की बात करें तो हम सब लोग, अब आ, मेरा नाम कुछ है, अब कोई किसी नाम से पुकारे, कोई किसी नाम से पुकारे, कोई किसी नाम से पुकारे, तो कुछ बात समझ, सब कोई नया आदमी आए तो वो समझ नहीं पाएगा किसकी बात कर रहे हैं। तो एक समता लाने के लिए एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है, आई यू पी ए पी एक संस्था है, और उस संस्था से ने ये तय किया कि ये जो कार जो प्रणालियां हैं अक्षों की, अक्षों की जो प्रणालियां हैं वो उन्होंने तीन प्रणालियां दी। एक है कार्तिक प्रणाली, X Y Z axis, Cartesian coordinate system जिसे कहते हैं, जिसके बारे में कि आप मैथमेटिक्स में ज्योमेट्री क्लासेस में खूब पढ़ते रहे हैं। एक दूसरा है पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम, जिसमें कि गोलीय कार्तीय प्रणाली, जिसमें कि दो तरह के होते हैं, सिलेंड्रिकल, सिलेंडर के हिसाब से प्रणाली और एक स्फेरिकल गोलीय है। इनके दोनों के बारे में आप बाद में पढ़ेंगे, और मैं अभी सिर्फ कार्तिक प्रणाली के बाद में बात करूंगा, जिसमें कि एक्स वाई जेड। अब तो एक्स वाई जेड एक्सिस है, तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। एक्स वाई जेड, आप इस प्रणाली से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ हैं दोस्तों, बहुत अच्छी तरह से वाकिफ हैं, तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। आपकी गणित की क्लास में आपने खूब पढ़ा होगा। अब इनके दिशा तारों तीनों तरफ हम एकांक सदिश ले रहे हैं, आई एक्स एक्स दिशा की तरफ, ये कन्वेंशंस है, इसमें कोई कोई सैक्रोसेंसी नहीं, कन्वेंशंस है। हम सब लोग इसी कन्वेंशन को, इसी प्रणाली को मानते हैं, इसी सिद्धांत को मानते आ रहे हैं। आई जे के मतलब के जेड एक्सिस की तरफ एक एकांक सदिश है, जे वाई एक्सिस की तरफ एक एकांक सदिश है। एकांक सदिश मतलब जिसका कि परिमाण एकांक है, यूनिटी है।
आई एक्स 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 अक्ष की तरफ जो एकांक सदिश है वो आई है। इनको आप इसी चीज़ों को मैंने अलग अलग तरीके से यहाँ पर समझाने का प्रयास किया है। ये कोई बिंदु P है, इस बिंदु P को हम I, J और K ये तीन विमीय है। जैसे मैंने दो विमीय पहले बताया, A is equal to lambda small a plus mu small b। इसी तरह से आप तीन दिशाओं में भी तोड़ सकते हैं। शुरू में पहले एपिसोड में ध्यान कीजिए, मैंने आपको बार बार कहा था कि a is equal to किसी भी वेक्टर को हम तोड़ सक विभाजित कर सकते हैं, तो उस, उसी दिशा से हमने बनाया है एक्स वाई जेड। और इसकी कुछ ज्यामिति देखिए आप यहाँ पर, इसकी कुछ ज्यामिति देखिए। अगर मैं इसका एक क्यूब बनाऊं यूनिट वेक्टर्स का आई जे के एकांक सदिशों का, तो ये एक घन की तरह से लगेगा और इसका पूरा जो आयतन होगा वो एक यूनिट होगा, एक यूनिट होगा। तो ये सेम चारों चारों दिशाएं, चारों चित्र आपको एक आयताकार कार्तीय निर्देशांक प्रणाली और एकांक सदिशों को निरूपित कर रहे हैं। ध्यान दीजिए, एकांक सदिशाएं आई जे के, आई एक्स एक्सिस की ओर, जे वाई एक्सिस की ओर, के जेड एक्सिस की ओर, आई जे के, इन सबके मान यूनिटी हैं, इन सबके मॉडुलस निकाले हैं ये। देखिए अब यूनिट वेक्टर्स के ऊपर ना नॉर्मली हम किताबों में एक टोपी चढ़ा देते हैं, कैप चढ़ा देते हैं। ये cap, I cap, J cap, K cap, ये यूनिट वेक्टर को दर्शाते हैं, कोई खास नई बात नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है। तो देखिए देखिए जैसे ये टू, अब आप देखिए एक वेक्टर है ए एक्स ए और ये एक्स एक्सिस की ओर है, तो इसमें यूनिट वेक्टर क्या है, इसका एकांक सदिश क्या है, आई, आई सद एकांक सदिश है। तो यहाँ पर आप आराम से बता सकते हैं इसको देख करके मुझे कि vector A is nothing but two I, बड़े आसानी से बता सकते हैं टू आई, या A is equal to lambda I और lambda is equal to two in this case, और टू इज द, और ये जो ए वेक्टर का जो परिमाण है वो दो है। ये एक ही बात को लिखने के अलग अलग तरीके हैं, कुछ और खास बात नहीं है। इसी तरह से ये ये इस लाइन को तो आप बड़े आसानी से समझ सकते हैं, A is equal to two I. और अगर मैं आई की दिशा में, एक्स एक्सिस की दिशा में ना करके किसी एक और अक्ष की, किसी और अननोन अक्ष की ओर चलूं और वहां पर मैं एक उसका यूनिट, एक एकांक सदिश बनाऊं, तो उसको हम इन जनरल एन से निरूपित करते हैं, एन से निरूपित करते हैं। तो ये एक इस तरह से है। तो एन वेक्टर किसी भी वेक्टर के अनुदिश एक एकांक सदिश की तरह से हम ले सकते हैं। ये सारे डायग्राम्स आप देख रहे हैं। अब आप वियोजन में देखिए, ये ध्यान दीजिए, मैंने दो स्लाइड पहले बताया था vector A is equal to lambda small a plus mu small b. आप देखिए यहाँ पर, अब ये ए और बी जो वहां पर मैंने स्मॉल ए और स्मॉल बी वेक्टर्स दिए थे, अब यहाँ पर एक्स और वाई एक्सिस कर लिए मैंने।
तो अब वेक्टर ए है तो इसके वियोजन जो होंगे ए वन और ए टू होंगे, जिस तरह से कि यहाँ पर दिखाया गया है, और ये एंगल एक थीटा बनाया होगा। तो A X I A Y J, ये सिंपल आपने ज्योमेट्रिकल ज्योमेट्री में या ट्रिग्नोमेट्री में खूब अच्छी तरह से पढ़ा होगा, त्रिकोणमिति में बहुत अच्छी तरह से अपनी किताबों में पढ़ रहे होंगे। मैंने उसी को ही यहाँ पर उपयोग किया है। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, टेंजेंट ऑफ थीटा या जिसको स्पर्शज्या थीटा कहते हैं, वो क्या होगा, दिस लंब बटे आधार। Tan theta will be equal to this A Y divided by A X होगा। और इस सिद्धांत को यूज करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। और आगे देखिए, ये मैंने चार क्वाड्रेंट होते हैं ना एक्स वाई जेड एक्सिस में, रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में। अब मैं दो दिशाओं में चल रहा हूँ, प्लेन की बात कर रहा हूँ ना मैंने, हालांकि बीच बीच में मैं थ्री डायमेंशन की बात करता हूँ, आई जे के की बात की जो कि थ्री डायमेंशन में है। अब मैं बात करूँगा दो डायमेंशन की सिर्फ, जब दो डायमेंशन क्योंकि जनरल है, और बाद में दो जब मैंने दो डायमेंशन का समझ लिया तो तीन डायमेंशन का आसानी से कर लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत आसानी से हो जाएगा, उसी को जनरलाइज करना है। अब चारों कोऑर्डिनेट को हम नेचर समझते हैं, चारों कोऑर्डिनेट सिस्टम में। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, एक कोई वेक्टर ए है, ये थीटा एंगल है। आप ध्यान दीजिएगा, एक बात ध्यान दीजिएगा, ये कोण है ना, ये एक वेक्टर राशि, ये भी एक सदिश राशि है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज है इसमें दिशा में, यहाँ पर देखिए ये क्लॉकवाइज है। आप ध्यान दीजिए सारे कोण मैं कहाँ से ले रहा हूँ, एक्स एक्सिस से। यहाँ ये पहला क्वाड्रेंट है, पहला अक्ष है, पहला कोना है, एक्स पॉजिटिव वाई पॉजिटिव, ध्यान है ना। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट एंड ये फोर्थ क्वाड्रेंट। खूब अच्छी तरह से पढ़ा है दोस्तों आपने, आप ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर इसको आप अच्छी तरह से ग्रेस्प कर सकते हो कि मैं पहले से शुरू से लेता आ रहा हूँ। यहाँ पर क्या होगा, ए वाई आप देख रहे हैं ना, पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ है, तो इसका मान जीरो से ज़्यादा है। सिमिलरली ए एक्स ये भी पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ है, धनात्मक एक्स अक्ष की ओर है, तो इसका भी मान जीरो से ज़्यादा होगा। अब क्वाड्रेंट टू में आइए, इस क्वाड्रेंट में, इसमें आइए, देखिए ये वेक्टर है ए, यहाँ पर ए वाई तो पॉजिटिव धनात्मक वाई एक्सिस की तरफ है, वाई अक्ष की तरफ है, और ए एक्स ऋणात्मक एक्स एक्सिस की तरफ है, तो ए एक्स जीरो से कम है और ए वाई जीरो से ज़्यादा है। और कौन आप देख रहे हैं ऋणात्मक एक्स एक्सिस से थीटा है, ये क्लॉकवाइज है, और धनात्मक एक्स एक्सिस से ये एंगल है थीटा ए, ये आपका एंटी क्लॉकवाइज है। सिमिलरली थर्ड क्वाड्रेंट, ये रहा थर्ड क्वाड्रेंट में मैंने थोड़ा सा जिंगल कर दिया है, परेशान मत होइए, आसानी से समझ जाएंगे। यहाँ पर एक्सिस लिखे हुए हैं, क्वाड्रेंट्स लिखे हुए हैं। अब आप इसको समझ सकते हैं, इसमें एक्स भी नेगेटिव है, वाई भी नेगेटिव है, तो ए एक्स और ए वाई दोनों जीरो से कम है। सिमिलरली यहाँ फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव है, वाई नेगेटिव है, तो A X is greater than zero and A Y is less than zero.
हाँ, अब आप पहली लाइन को देखिए, जैसे मैंने लिखा था a is equal to lambda A plus mu B, उसी को दोबारा से लिखा है A X I plus A Y J. देखिए इस डायग्राम से आप निकाल लीजिए, A X I, I unit vectors हैं, एकांक सदिश हैं, उनके मान ए वेक्टर का जब वियोजित करेंगे तो एक्स एक्सिस की एक्स अक्ष पर जो उसका वियोजन होगा, जो घटक होगा, उसका परिमाण ए एक्स है, और जो वाई एक्सिस पर जो उसका घटक होगा उसका परिमाण ए वाई है, और दोनों वास्तविक संख्याएं हैं। ध्यान दीजिए दोनों इटैलिक्स हैं, दोनों यहाँ पर इटैलिक्स हैं, ये दोनों ही इसका मतलब अदिश राशियां हैं। अब आप थोड़ा सा सिंपल ट्रिग्नोमेट्री कीजिए, थोड़ा सा त्रिकोणमिति करेंगे तो A X is equal to A cos theta, cos theta क्या होता है? आधार बटे विकर्ण, यही होता है ना, तो कॉस थीटा आधार बटे विकर्ण। तो आप सिर्फ बड़े आसानी से निकाल लेंगे A X is equal to A cos theta and A Y is equal to A sine theta. और अगर इसका स्क्वायर करें और उनका ऐड करें, A X square plus A Y square is equal to A square cos square theta plus A square sine square theta. A square को कॉमन लेंगे तो ए स्क्वायर ब्रैकेट में cos square theta plus sine square theta होगा। Cos square theta plus sine square theta is one, all of you know, त्रिकोणमिति है, ज्यामिति है, तो ये ए स्क्वायर के बराबर होगा। या ए, अब इसी इक्वेशन को, इसी समीकरण को मैं A is equal to under root A X square plus A Y square आसानी से लिख सकता हूँ। और इनके बीच का जो कोण है थीटा, एक्स एक्सिस से जो कोण बन रहा है, टेन थीटा क्या होगा? लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, मतलब A Y divided by A X, या theta is equal to tan inverse A Y by A X. तो आपने देखा कि किसी वेक्टर को समझने के लिए उसको हम अगर वियोजित कर दें एक्स और वाई एक्स एक्स में, अगर समतल में है और अगर किसी स्थान में है, दिक स्थान में है, स्पेस में है, तीन डायमेंशन में है, तो तीनों दिशाओं में आई जे के तीनों की तरफ हमें वियोजित करना होगा, तो उससे हमें इसका आंसर मिल जाएगा। हाँ, पिक्चर कुछ ऐसी है, तस्वीर कुछ ऐसी है। आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक ये वेक्टर है, थ्री डायमेंशन वेक्टर है, एक थ्री डायमेंशन वेक्टर है, ये एक्स वाई जेड। मैंने ये देखिए, ये जो एक्स वाई जेड आप देख रहे हैं, मैंने घुमा दिया, थोड़ा सा गड़बड़ झाला कर दिया, एक्स इधर ले लिया आपकी बार, वाई इधर ले लिया और जेड ऊपर की ओर ले लिया। ये मेरी चॉइस है कि मैं कौन सी डायरेक्शन में कौन सा लूँ, आपकी चॉइस है आप कौन सी डायरेक्शन में कौन सा लें, आप कुछ भी कर सकते हैं। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम सिर्फ ये कहता है कि एक्स वाई जेड ये तीनों जो अक्ष हैं, तीनों एक दूसरे के लंबवत हैं, ये तीनों अक्ष जो हैं, बस इस बात का ध्यान रखिए, कहीं से भी कुछ भी कर लीजिए, सब मान्य है।
कोई जरूरी नहीं है कि एक्स आपका क्षैतिज हो, कोई जरूरी नहीं है कि वाई आपका लंबवत हो, ऊर्ध्वाधर हो, कोई जरूरी नहीं है, कैसे भी कर लीजिए। बस इस बात का ध्यान रखिए कि एक्स अक्ष, वाई अक्ष, जेड अक्ष तीनों अक्ष एक दूसरे के लंबवत हैं, बस, और कुछ नहीं। तो अब आप देखिए ये एक है, तो इसको मैंने जब डिकम्पोज किया या इसका जब वियोजन किया तो एक्स वाई, देखिए ये जो स्लेटी रंग की जो लाइन है ये एक्स वाई प्लेन में है, पूरे प्लेन में वियोजन है, पूरे एक प्लेन में वियोजन है। ये एक वेक्टर है स्पेस में, इसका वियोजन एक्स वाई एक्स में ये है। अब इसको दोबारा से मैं थीटा और फाई करके कुछ भी करके मैं दोबारा से एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की तरफ पुनः वियोजित कर सकता हूँ बड़े आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसानी से। तो ये एक आपके समझने के लिए मैंने चित्र लाया हूँ दोस्तों। और अब इनको किस तरह से आप और कर सक, समझ सकते हैं इसी वेक्टर अलजेब्रा को। देखिए एक वेक्टर ए है, ये जो पिछला वाला डायग्राम मैंने बनाया था उसी डायग्राम का निरूपण है। अब किस तरह से आप इनको वियोजित करेंगे तीन दशाओं में, मैंने एक्स वाई जेड तीनों दिशाओं में एक्स वाई जेड। देखिए ध्यान दीजिए, कोई बुरा गलत नहीं किया मैंने, कोई अपराध नहीं किया। फिर से मैं एक्स को इस दिशा में ले आया, वाई को मैंने ऊपर ले लिया, जेड को फिर मैं इधर ले आया। ये मेरी चॉइस है, आपकी चॉइस है, किधर से कैसे करना है, कुछ भी करिए, बस सिर्फ ध्यान देना है तीनों एक दूसरे के लंबवत हैं। ये एक कोण है, ये एक वेक्टर है ए, ठीक है। अब ये एक्स एक्सिस से अल्फा एंगल बना रहा है एक्स वाई प्लेन से, या इस यहाँ पर एक्स जेड प्लेन से, ये एक्स जेड प्लेन है नीचे, ये वाई एक्सिस है ऊपर की ओर, नीचे एक्स एक्सिस इधर है, जेड एक्सिस इधर है, और इस प्लेन के यहाँ पर एक ये वेक्टर है इस तरह से, और ये एंगल जो नीचे प्लेन है, जो समतल प्लेन है, इस प्लेन के साथ एक एंगल अल्फा बना रहा है। थोड़ा सा विजुअलाइज करने का प्रयास कीजिए दोस्तों, आसानी से कर लेंगे, कोई मुश्किल नहीं है। थोड़ा सा कंसंट्रेट कीजिए, विजुअलाइज कीजिए, आप निकाल लेंगे एक्स। तो हमने इस तरह से यहाँ पर इनको वियोजित कर लेंगे। तो और आप जब पाएंगे ये तीन कोण मैंने दिखाए हैं अलग अलग दिशाओं में, तो A X equal to A cos alpha, A Y equal to A cos beta, A Z equal to A cos gamma. बड़े आसानी से आप निकाल सकते हैं। अल्फा बीटा गामा क्या है दोस्तों? अल्फा एक्स एक्सिस की तरफ एक्स है ना, यहाँ पर एक्स एक्सिस से कोण, वाई बीटा क्या है, वाई एक्सिस के साथ कोण, गामा क्या है, जेड एक्सिस के साथ कोण। तो ए इज इक्वल टू, अब अब टोटल वेक्टर क्या होगा, A is equal to A X I plus A Y J plus A Z K, या इसी तरह जैसे हमने पहले निकाला था A is equal to under root A X square plus A Y square, same तरीके से आप निकाल लेंगे A is equal to X square plus A Y plus A Z square.
और इसका स्थिति सदिश क्या होगा? यहाँ पर मान लीजिए ये एक्स एक्स, ये एक्स पॉइंट है, ये वाई पॉइंट है, ये जेड पॉइंट है, तो इस, इसका स्थिति सदिश क्या होगा? R X I plus Y J plus Z K. X Y J unit vectors हैं, एकांक सदिश है, एक्स अक्ष के परितः, वाई अक्ष के परितः और जेड अक्ष के परितः। इस तरह से आप अब थोड़ा सा और एक विश्लेषणात्मक विधि है जो कि पहले तो हमने ग्राफीय विधि से किया था, अब विश्लेषणात्मक विधि से एक के बाद एक खींचे थे पहले हमने, ध्यान है ना, एक ट्रायंगुलर लॉ में या पैरेलल लॉ में, ट्रायंगुलर लॉ में एक के बाद दूसरा वेक्टर खींचा था और पैरेलल लॉ में हमने पैरेललोग्राम बना करके उनका योग निकाला था। अब अब एक विश्लेषणात्मक विधि से देखिए, दो वेक्टर है, A is equal to A X I plus A Y J और B is equal to B X I plus B Y J, A vector B vector. अब इन दोनों का रिजल्टेंट निकालना है, सिंपल अलजेब्रा है। आई के साथ वाले हम मैंने कोएफिशिएंट एक साथ कर दिए, वाई जेड के साथ जे के साथ वाले मैंने एक साथ कर दिए, R X I plus R Y J, so R X is equal to A X plus B X and R Y is equal to A Y plus B Y. Simple सी बात है। तो इस तरह से हम इनके, अब इसी तरह से आप एंगल्स भी निकाल सकते हैं और आगे की कैलकुलेशंस कर सकते हैं। यहाँ पर ए एक्स क्या है दोस्तों, बताओ जल्दी से, A cos theta, B X क्या है, B cos alpha and so far so on. Okay, ये है diagram, A vector B vector, compare कर लो इसको, जो ग्राफीय विधि थी, इस बी को उठा करके मैं ए के ऊपर ले गया, ए प्लस बी करना है मुझे, इसकी पूंछ और टोटल का सिरा इसको जोड़ दिया, ये मुझे रिजल्ट मिल गया ए प्लस बी। सिमिलरली अब मैं बी प्लस ए करना चाहता हूं, मान लो, कोई दिक्कत बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, बी ये है, अब इसकी पूंछ को मैं इसके बी के सिरे पर ले जाऊंगा, ये आ जाएगा, फिर से रिजल्ट मुझे ए प्लस ई बी मिलेगा। एक बार फिर से आप देखेंगे A plus B is equal to B plus A, nothing else, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बड़े मजे से आप कर लेंगे। अब आप थ्री डायमेंशन, हाँ, अब ये देखिए एक वेक्टर है A is equal to A X I plus B A Y J plus A Z K, B is equal to B X I, दो वेक्टर हैं, इन दोनों को जोड़ करके मुझे T total vector A plus B निकालना है। सिंपल मैथमेटिक्स है। जिस तरह से मैंने वहां पर पहले दो, दो वेक्टर दो डायमेंशन के लिए किया था, ये मैं तीन डायमेंशन के लिए कर दिया, कोई टेंशन की बात नहीं है, बड़े आसानी से आप निकाल लेंगे। ठीक है, मैं इसमें एक स्लाइड अब तेज़ी से आगे बढ़ता हूँ, ये सब स्लाइड आपके पास हैं। आपने देखा, अब देखिए एक और चित्र लेकर के आया हूँ मैं आपको इसी वेक्टर का, आपको ये समझाने के लिए कि ये वेक्टर्स का गेम आपके, आपके, आप जैसा चाहें वैसा खेल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि ये बाहर की तरफ निकल रहा हो, अंदर की तरफ भी जा सकता है।
तीसरा एक्सिस अंदर की तरफ भी जा सकता है, कोई जरूरी नहीं है, सब आपके ऊपर है, आपकी मर्जी है, आप जो चाहे वो करिए। पर कोऑर्डिनेट सिस्टम में अगर आप हैं तो कोऑर्डिनेट सिस्टम में सिर्फ और सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि तीनों एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने हैं। एंड अगेन आपको यूनिट वेक्टर एक यूनिट क्यूब है वो इस तरह से आप निकाल सकते हैं। यस, आप थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा अलजेब्रा और थोड़ा सा घुमाएं। अब मैं S is equal to A plus B minus C, अब खाली योग ही नहीं कर रहा हूँ बल्कि जोड़ और घटाव दोनों एक साथ कर रहा हूँ। ए एक्स आई, ये इस एक्सप्रेशन तो सिंपल है, इसको मैंने ले लिया, आ, इन सबको जोड़ दिया मैंने, आई आई को सबको अलग कर दिया, वाई वाई को अलग कर दिया, जेड जेड को अलग कर दिया, और तो मुझे ये तीन कोफिशिएंट्स मिले जहाँ पर कि कोफिशिएंट्स को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ। तो S is equal to similarly ये सिंपल अलजेब्रा मैं यहाँ पर गवर्न कर सकता हूँ। सदिशीय बीजगणित जो है वो साधारण बीजगणित से अलग है, थोड़ा दिशाओं का ध्यान रखना पड़ता है, अदरवाइज जोड़ घटाव तो सब वही है भाई, वो तो फंडामेंटल जो इक्वेशंस हैं वो तो यहाँ पर भी लागू होंगी। ये ऐसा नहीं है कि जो सदिशीय बीजगणित है साधारण बीजगणित को बिल्कुल ही अमान्य कर देना, ऐसा नहीं है, उसके आगे बढ़ता है, बस सिर्फ दिशाओं का एक जोड़ उसमें और आगे आ जाता है। अब मोशन की बात करते हैं, अब थोड़ा सा हम गति की बात करते हैं। अभी तक तो हमने बीजगणित में सारे खो गए, बीजगणित सदिशीय बीजगणित को हमें बताना पड़ा इतना और इतना अच्छी तरह से एक्सप्लेन करना पड़ा। अब हम थोड़ा गति की तरफ आते हैं दोस्तों। तो मान लीजिए कि एक कोई वस्तु है जो ओरिजिन से स्टार्ट करके पी पॉइंट तक जाती है टाइम टी में, तो आ, ये r is equal to X I तो पोजीशन कोऑर्डिनेट है या जो स्थिति सदिश है पी पॉइंट का वो r is equal to X I plus Y J है। और इसी तरह से जब ये एक टाइम टी से पी से पी डैश पर आ रहा है, पहले चल रहा है, वस्तु चल रही है, टाइम टी वन पर पी पर है, टाइम टी टू पर पी डैश पर है, टाइम टी वन पर उसका पोजीशन कोऑर्डिनेट आर है, टाइम टी टू पर उसका पोजीशन कोऑर्डिनेट आर डैश है। दोनों के बीच में विस्थापन सदिश डेल्टा आर है, आर डैश माइनस आर. आप इस डायग्राम से देखिए, ये डेल्टा एक्स है, ये डेल्टा वाई है, तो ये जो डेल्टा आर है I delta X plus J delta Y होगा। आई और जे क्या है दोस्तों, एकांक सदिश है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के परितः है। तो delta X is equal to X dash minus X, simple geometry, simple coordinate geometry, और delta Y is equal to this. अब मुझे इसका वेग निकालना है। देखिए ये तो आपने पोजीशन विस्थापन सदिश निकाला, ये विस्थापन है, अब मुझे इसका वेग निकालना है। वेग क्या था, delta X by delta T. वेग क्या आया, या delta R by delta T, दो दिशाओं में है ना, प्लेन में है तो डेल्टा आर कहूंगा, जिसको एक्स दिशा में होगा तो डेल्टा एक्स कहूंगा, वाई दिशा में होगा तो डेल्टा वाई कहूंगा। अभी मैं इसको कंपेयर करूंगा, देखिए यहां से आया I delta x plus j delta y by delta t. तो ये ये क्या होगा, I delta x by delta t plus j delta y by delta t. Delta x by delta t को मैं वी एक्स कह दिया, velocity in x direction. Delta y by delta t को मैंने वी वाई कह दिया, वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन। तो v x minus is equal to nothing, जहां पर वी एक्स क्या है, आप सिंपल अलजेब्रा देख रहे हैं, डेल्टा एक्स क्या है, x dash minus x, v x is equal to x dash minus x by delta t, v y is equal to that the y component, जो वाई घटक है वो y dash minus y divided by delta t. इस तरह से आप इसका आपने वेग सदिश निकाल लिया। अब थोड़ा सा अब हम आपके साथ शैतानी करेंगे, खेलेंगे, तात्क्षणिक वेग निकालेंगे एक पर्टिकुलर मोमेंट पर। ये जो वेग मैंने निकाला था ना पिछली बार में, वो आर से आर डैश या टी वन से टी टू तक के लिए था। अब एक पर्टिकुलर टाइम के लिए देखेंगे। अब थोड़ी सी कैलकुलस हम बीच में लाएंगे, मतलब delta t tending to zero. ध्यान करो, किसी भी वस्तु का औसत वेग तात्क्षणिक वेग या वेग में कब बदलेगा, जबकि डेल्टा टी जीरो के लगभग बराबर हो जाएगा। डेल्टा टी मतलब बहुत ही छोटा हो जाएगा, टाइम का जो समय अंतराल है उसका मान बहुत कम होगा। देखिए यहाँ पर पहले ये डायग्राम मैंने जो पिछली बार वाला डायग्राम था वही डायग्राम है, वेलोसिटी वेग की दिशा इस तरफ है। आप देखिए अब ये डेल्टा टी छोटा होता चला जा रहा है, डेल्टा टी छोटा होता चला जा रहा है, तो डेल्टा टी समय अंतराल छोटा होता चला जाएगा, तो बीच में जो विस्थापन है वो भी छोटा होता चला जाएगा, छोटा होता चला जाएगा। देखिए छोटा हो रहा है, और छोटा अगर आप करेंगे तो आपको दिखेगा कुछ इस तरह से। ये कर्व है मान लीजिए। अब मैंने यहां से यहां तक पहले लिया, फिर यहां से अब मैं धीरे धीरे डेल्टा टी को कम करता गया, इतना आ गया, यहां तक आ गया। ये टाइम है, ये आर है। अब आप यहां पर क्या देखेंगे, वेलोसिटी की जो डायरेक्शन है वो इस बिंदु पर इस इस कर्व के लगभग स्पर्श रेखा, टेंजेंट, स्पर्श रेखा की तरफ हो जाएगी, उसी के लाइन पर अनुदिश हो जाएगी। ध्यान करिए, जब एक सरल रेखा में आप गति देख रहे थे तब आपने देखा था कि वेग और त्वरण दोनों की दिशाएं गति की दिशा के परितः ही थीं, हालांकि उसके विपरीत दिशाओं में हो सकती थी। वेग की तो नहीं हो सकती थी लेकिन त्वरण की हो सकती थी।
अगर मान लीजिए किसी वस्तु का स्पीड चाल घट रही है तो त्वरण की दिशा उसके अपोजिट हो जाएगी, लेकिन उसकी दिशा का जो परिमाण, जो दिशा है वो उसी ओर होगी जिस ओर की गति है, उस, या उसके विपरीत होगी 180 का कोण बनाते हुए। तो दोस्तों जैसे जैसे डेल्टा टी का मान घटेगा, आप देखें, देख रहे हैं कि डेल्टा टी का मान घटेगा, उसी तरह से डेल्टा आर का मान भी घटेगा। तो डेल्टा आर का मान जैसे जैसे घट रहा है, आप देखिए तो वो एक धीरे धीरे जाकर एक उसमें उसको बिंदु की तरह से मान सकूँगा डेल्टा, देखिए यहाँ पर एक बिंदु की तरह से। और अगर आप वेक्टर एडिशन करेंगे तो आप पाएँगे कि जो v की वेलोसिटी और जो वेग की दिशा है वो उस कर्व के, ये जो कर्व है इस कर्व के, इस वक्र के स्पर्श रेखा के अनुदिश हो जाएगा। तो स्पर्श यहाँ पर अब आप देख रहे हैं दोस्तों, देखिए वेग की दिशा मार्ग के अनुदिश नहीं है, वेग की दिशा मार्ग के स्पर्श रेखा के अनुदिश है। स्पर्श रेखा देखिए बीच में आ गई, टेंजेंट जिसे कहते हैं अंग्रेजी में। वेग की दिशा स्पर्श रेखा के अनुदिश है, ध्यान रखिए। अगर ये बिल्कुल एक समान गति से मोशन हो रहा है, गति हो रही है, तो ये जो पाथ, ये जो मार्ग है, ये जो पथ है, जो नीली लाइन है, वो एक स्ट्रेट लाइन हो जाएगी। तो जब स्ट्रेट लाइन और सीधी सरल रेखा होगी तो उसकी जो स्पर्श रेखा है वो उसी मार्ग के अनुदिश होगी, तो फिर से वही चीज़ एक ही दिशा में आ जाएगी। तो कोई बात नहीं। तो इसका, इसका अर्थ ये हुआ कि अतः किस प्रकार किसी भी बिंदु पर, ये तात्क्षणिक वेग की बात है, डेल्टा टी जीरो की तरफ है, तो जो औसत वेग है वो उसका तात्क्षणिक वेग हो जाएगा, जिसको कि हम उस वस्तु का उस समय पर वेग कहते हैं। तो इस प्रकार किसी भी बिंदु पर, किसी भी बिंदु पर वेग की दिशा उस बिंदु पर पथ के स्पर्श रेखा होगी, जो कि गति की दिशा में है। V is equal to D R by D T. D R by D T कहाँ से आ रहा है? कैलकुलस से आ रहा है। Delta R by delta T limit delta T tending to zero. तब हम इसको अवकलन की अवधारणा के अनुसार D R by D T कह सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा और अलजेब्रा करते हैं। Velocity is equal to D R by D T, so limit delta T आप देख रहे हैं, इस इक्वेशन को लिख सकता हूँ आई और जे की दिशा में, आई और जे की दिशा में, और इसको मैं और फर्दर करूँ, आई को मैं बाहर ले आया, इसी तरह जे को बाहर ले आया, इस ब्रैकेट को खोला तो मुझे ये इक्वेशन मिल गई, या v is equal to I d x by d t, j J d y by d t, v x by. आपने अभी तक देख रहे थे कि पिछली स्लाइड्स में क्या देखा था, r is equal to R x I plus y R y j. Velocities को भी हमने डिकम्पोज किया था, तो लेकिन वो ग्राफीय मेथड से किया था, ग्राफीय विधि से किया था। अब यहाँ पर हम विश्लेषणात्मक विधि को यूज कर रहे हैं, का उपयोग कर रहे हैं, तब भी हमें सेम पहले जैसा ही आंसर मिल रहा है, पहले जैसा ही उत्तर मिल रहा है। तो और इसी तरह से जैसे vector A is equal to A x square plus A y square था, इसी तरह से वेलोसिटी v का जो परिमाण है, अब मैंने मॉडुलस नहीं बनाया है, आपकी आदत बन गई होगी। V जी का v x square plus v y square और दिशा उसकी tan theta v y by v x. Simple त्रिकोणमिति के नियमों का उपयोग करते हुए मैं बड़े आराम से थीटा की डायरेक्शन निकाल सकता हूँ। अब अगले अध्याय में हम अभी तक वेग की बात हमने कर ली, अगले अध्याय में हम त्वरण की बात करेंगे कि त्वरण का क्या होता है। दिशा का ज्ञान हो गया हमें विज्ञान वेग का, अगले एपिसोड में हम त्वरण की बात करेंगे और इसके फिर, फिर जो भौतिक कुछ गुणधर्म है और कुछ भौतिक इसके उदाहरण हैं, प्रक्षेप्य गति और एक समान वर्तुल गति, वहाँ पर इन सब चीज़ों का उपयोग देखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।